एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। shiba inu में ट्रेड करने वाले अब कमर कस लो, क्योंकि अब वो समय आ चुका है जब shiba inu में बड़े ब्रेकआउट के संकेत मिलने वाले हैं और बड़े ब्रेकआउट की तरफ shiba inu यहाँ से मूव कर सकता है। क्योंकि जिस टाइप से डाउन ट्रेंड कमज़ोर हो रहा है और जिस टाइप से डाउन ट्रेंड कमज़ोर होने से एक अप ट्रेंड की स्थिति बनी है, उसकी ओर उलट btc में ईटीएफ की तरफ से जो पैसा आया है और जो संकेत मूवमेंट के मिले हैं btc ETF को लेकर, वो भी एक बड़े संकेत की ओर इशारा कर रहा है। और इसीलिए अगर आप देखें तो btc में एक बड़ी ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिल रही है। यूएस ईटीएफ की तरफ से जो पैसा btc में आ रहा था उसमें ज़बरदस्त वॉल्यूम में इंक्रीजमेंट हुआ है। Daily trading volume BTC ETF का अनएक्सपेक्टेड तरीके से बढ़ा है, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो यूएन जो यूएसए है उसका बेसिकली ईरान इसराइल का जो गतिरोध चल रहा था उसमें बहुत ज़्यादा फोकस था और उन दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो गतिरोध हुआ था उस कारण से जो यूएस के इन्वेस्टर थे वो बीटीसी ईटीएफ से पैसा निकालकर सेफ वॉलेट में भेज रहे थे और इसी कारण से बीटीसी में बड़ी गिरावट यहाँ पर देखने को मिली थी, जैसा कि मैंने बताया था। अब वापस इनकी मूवमेंट यहाँ पर हुई है तो बड़ी यहाँ पर जो है ग्रोथ देखने को मिली है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर बताया गया है कि shiba inu में बोलिंगर बैंड से संकेत मिलता है कि डाउन ट्रेंड बेसिकली कमज़ोर हो रहा है, जिससे shiba inu की प्राइस चार जीरो के साथ सिक्सटी के लेवल पर मूव कर सकती है और इसमें एक तरीके से बड़ी यहाँ पर ग्रोथ देखने को मिल सकती है। क्योंकि यहाँ पर बताया गया है कि जो जिस टाइप से डाउन ट्रेंड कमज़ोर हो रहा है तो विश्लेषकों ने यहाँ पर बोला है कि ब्रेकआउट आ सकता है और चार जीरो के साथ सिक्सटी के लेवल पर प्राइस जा सकती है। चार मई को जारी गिरावट के बाद ये एक तरीके से महत्वपूर्ण मोड़ पर अभी shiba inu चल रहा है और इस महीने की शुरुआत में शिबा ने पूरे अप्रैल में दर्ज की गई गिरावट में सबसे सबसे उभरने की कोशिश की, जिसके कारण सत्ताईस परसेंट तक मासिक हानि यहाँ पर हुई है। लेकिन उसके बावजूद महीने की शुरुआत में पुनर्प्राप्ति को देखते हुए यहाँ पर बताया गया है कि नुकसान का एक बड़ा दौर यहाँ पर चले गया है और उस हिसाब से यहाँ पर जो है shiba inu में बोलिंजर बैंड ने डाउन ट्रेंड को कमज़ोर करने का सुझाव यहाँ पर दिया है। अब बोलिंजर बैंड का सुझाव यहाँ पर यह है कि आने वाले समय में शिबा एक ब्रेकआउट दर्ज करने के लिए कमर कस रहा है, जो अंततः एक निरंतर गिरावट को ख़त्म करने में मदद करेगा। और अगर ये डाउन ट्रेंड की मूवमेंट यहाँ पर रुक जाती है तो कहीं ना कहीं shiba inu में एक बड़े उलटफेर के संकेत भी यहाँ पर मिल रहे हैं, जिससे shiba inu में बड़े उलटफेर होंगे। अब इसका पूरा परिणाम क्या होगा? इसका परिणाम यह होगा कि shiba inu चार जीरो के साथ टू फोर नाइन वन के लेवल से ऊपर की तरफ जाएगा। और अगर प्राइस यहाँ पर अगर हम देखें तो एक महीने के जो डाउन ट्रेंड चल रहा था उसको कहीं ना कहीं shiba inu यहाँ पर ब्रेक करेगा और ये जो लेवल है यहाँ से टूटता है तो एक तरीके से तेज़ी से यहाँ पर बाइंग पोजीशन बनेगी। इस बीच बीटीसी में भी ग्रोथ देखने को मिलेगी क्योंकि बीटीसी का ईटीएफ कहीं ना कहीं अप्रूवल के लिए काम आएगा। ये बीटीसी का ईटीएफ अप्रूवल मिलने से जो यहाँ पर ग्रोथ निकलेगी उस वजह से पूरा पूरा बीटीसी यहाँ पर 70 या 75,000 डॉलर के करीब पहुँचेगा। अब इसका नतीजा ये रहेगा कि यहाँ से और ज़्यादा शिबा में एंट्री लेवल बढ़ सकता है, लोग एंट्री यहाँ पर ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा एक सोचने वाली बात है कि अभी दो से दो महीने का एक ऐसा डाउन ट्रेंड चल रहा है जो कि सितंबर या जुलाई के एंड तक ख़त्म होगा, या तो जुलाई में ख़त्म हो सकता है या फिर सितंबर में, तब जाके एक बड़ी जो बुल रन की शुरुआत है वो यहाँ से आ सकती है। लेकिन तब तक तो इसी लेवल पर मार्केट घूमेगा। लेकिन अगर ये पोजीशन और ज़्यादा चलती रही और जैसे भी बिटकॉइन 75,000 डॉलर के करीब पहुंच जाता है तो फिर तो यार अभी से शुरुआत इसकी हो सकती है। लेकिन संभावनाएं कम है कि यार ये ग्रोथ एक बड़ी ग्रोथ में बढ़ेगी। इसीलिए यहाँ पर अगर संकेत देखोगे तो जो एक्सपर्ट है उन्होंने केवल चार जीरो का सिक्सटी का लेवल यहाँ पर बोला है। हो सकता है बीटीसी चार जीरो, सॉरी shiba inu चार जीरो के साथ सिक्सटी के लेवल पर पहुँच जाए, क्योंकि अभी दो तीन महीने, दो महीने तक इसी लेवल पर घूमेगी। लेकिन ये है कि स्थिति यहाँ पर बीटीसी के कारण shiba inu की सुधर सकती है और shiba inu एक बड़े ट्रेंड के साथ आगे की तरफ जा सकता है। क्योंकि जब एक क्रिप्टो करेंसी कीमत डाउन ट्रेंड के दौरान निचले बैंड से नीचे टूटती है या गिरती है तो आमतौर पर सुझाव आता है कि ओवरसोल्ड क्षेत्र में टूट सकती है, और यही संकेत यहाँ पर मिल रहा था जो कमज़ोर होता हुआ दिख रहा है। तो इससे कहीं ना कहीं बीटीसी में भी प-, जो है पलटाव की स्थिति आएगी और रिकवरी मोड पर shiba inu यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो shiba inu के लिए सबसे पहला टारगेट तो अपना पुराना अभी जो रैली आई थी ये वाला टारगेट अचीव करना, और इसके अलावा एटीएच को तोड़ना शिबा के लिए दूसरा बड़ा टारगेट है ये वाला। इन दोनों ही टारगेट को जब shiba inu तोड़ देगा तो ऑब्वियसली यहाँ पर एक बड़ी बाइंग देखने को मिलेगी जो shiba inu को एक नेक्स्ट लेवल पर ले जा सकती है। अब ये दो से तीन महीने का होगा समय, लेकिन उससे पहले ये लेवल टूट जाएगा, shiba inu यहाँ इस लेवल तक, इस लेवल तक पहुँचने का प्रयास करेगी, तो एक दो महीने इसी फेयर में घूमेगी। लेकिन कहीं ना कहीं एक बाइंग पोजीशन अच्छी बन रही है, क्योंकि प्राइस संभवतः इस लेवल पर फिर आए या नहीं आए वो एक समय ही बताएगा, लेकिन एंट्री लेने के लिए राइट टाइम यही है। अब कुछ लोग अभी भी एंट्री नहीं लिए होंगे तो वो लोग यहाँ पर एंट्री ले सकते हैं, क्योंकि अगर दूसरी बड़ी न्यूज़ की तरफ देखें तो यहाँ पर व्हील्स की तरफ से भी 199 billion shiba inu coin base में भेजे गए हैं। अब इसका मतलब तो यह होता है कि वो बेचने के लिए भेजे गए हैं।
तो इस कारण से shiba inu की प्राइस थोड़ी बहुत गिर सकती है, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा मूवमेंट अभी पॉजिटिव सिग्नल की तरफ है, जिससे shiba inu ऊपर की तरफ ज़्यादा मूव कर सकती है। तो देर सवेरे व्हेल्स की क्यों भूमिका यहाँ पर आ रही है, क्यों वो इतने बड़ी मात्रा में कॉइन को कॉइन बेस एक्सचेंज पर भेजे हैं, क्योंकि कल आज सुबह के वीडियो में मैंने बताया था रॉबिनहुड पर भी बड़ी मात्रा में व्हेल्स ने कॉइन भेजे हैं। अब ऐसा तो नहीं लगता कि यार ये बेचने की यहाँ पर रिस्क उठाएंगे, क्योंकि अभी मार्केट एक बढ़त की पोजीशन पे है और अगर ये बेचेंगे तो इनके हाथ में तो कुछ नहीं लगना है, क्योंकि ऑब्वियसली मार्केट अब जाके रिकवरी मोड पर आया है, जो कि पॉजिटिव सिग्नल दे रहा है। इस बीच अगर हम देखें तो ईटीएफ को लेकर भी पॉजिटिव सिग्नल आ चुके हैं, जहां पर 27 मिलियन डॉलर का प्रवाह देखा गया है और एक ही दिन में सिंगल डे में 5.65 बिलियन जो है ट्रेडिंग वॉल्यूम यहाँ पर हुआ है बीटीसी ईटीएफ में। तो ये भी एक बड़ा संकेत है कि बड़ा पैसा यहाँ पर यूएस ईटीएफ की मदद से यहाँ पर आया है, जो एक बड़ी फ्लो को दर्शाता है। तो ये भी एक कारण है कि कल मार्केट इसीलिए तो इंक्रीज़ हुआ था बीटीसी का। बीटीसी बासठ हज़ार से सीधे पैंसठ हज़ार पर पहुंचा था, इसी कारण पहुंचा था और अभी और लेवल इसका आ सकता है। हालांकि यहाँ पर रजिस्टेंस से काम ज़रूर करेगा यहाँ पर, लेकिन ईटीएफ में जो पैसा आता है वो लॉन्ग टर्म की पोजीशन के हिसाब से आता है। अब लॉन्ग टर्म की पोजीशन के हिसाब से यहाँ पर उनके लिए कोई बैरियर इतने बड़े महत्व नहीं रखाते कि यार ये रजिस्टेंस बन रहा है तो नहीं खरीदे, वो ईटीएफ की प्रोसेस है। तो इस कारण से भी जो है बीटीसी में जो फ्लो है वो और ऊपर तक जा सकता है और एक दो बैरियर यहाँ पर टूट भी सकते हैं। तो इसका सीधा इम्पैक्ट शिबा जैसे प्राइस पर देखने को मिलेगा। shiba inu में बड़ी बढ़त यहाँ पर दिखेगी, लेकिन वेट तो करना ही है, लेकिन होल्ड इज़ गोल्ड के साथ आप रहेंगे तो काफ़ी प्रॉफिट यहाँ पर गेन कर सकते हैं। तो I hope यार shiba inu को लेकर ये अपडेट्स आपको काफ़ी उपयोगी रही होगी। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। shiba inu को लेकर आपकी क्या ओपिनियन है कमेंट्स में ज़रूर लिखें। नमस्कार।